Hello students, how are you? I hope you are well. Today we will discuss about homophone. Class 4th का टॉपिक है ये। क्लास फोर्थ का इंग्लिश का टॉपिक है। क्लास फोर्थ का इंग्लिश का टॉपिक है होमोफोन्स। स्टूडेंट्स, होमोफोन्स है वो टू वर्ड्स से मिलकर बना है, homo plus phone. Homo plus phone. Homo means same, phone means sound. यानी होमोफोन्स वर्ड क्या होते हैं? जिनके सेम साउंड हो। साउंड क्या होगी? Same, but different in meaning and but different in spelling and meaning. Homophones क्या होते हैं स्टूडेंट्स? साउंड तो सेम होगी बट डिफरेंट इन स्पेलिंग। उनकी स्पेलिंग है वो डिफरेंट होगी और उनका जो मीनिंग होगा, जो उनका अर्थ होगा वो भी अलग होगा। वो होते हैं homophones. I repeat, homophones words having same sound, जिनको हम प्रोनाउंस करते हैं, जिन वर्ड्स को हम प्रोनाउंस करेंगे उनकी साउंड तो एकदम सेम आएगी, बिल्कुल सेम साउंड होगी, प्रोनाउंसिएशन उनकी सेम होगी, बट डिफरेंट क्या होगा, उनकी स्पेलिंग डिफरेंट होगी, अलग होगी और उनका मीनिंग भी अलग होगा। उनको हम कहते हैं होमोफोन्स। तो let let us take start. We write some words. These words are, first dear. ये भी dear, sound same but different in spelling. D E A R है, ये है D double E R, spelling different है। डियर का मीनिंग होता है, इस डियर का मीनिंग होता है प्रिय। जैसे हम एप्लीकेशन राइट करते हैं तो उसमें लिखते हैं ना, my dear father, my dear friends. और इस डियर का मीनिंग है हिरन। सेकंड है नो। स्टूडेंट्स, इसमें के साइलेंट रहेगा, इसको बोलना है नो। नो मीन्स जानना, नो मीन्स नहीं। थर्ड है मॉर्निंग, जैसे आप बोलते हो good morning sir, good morning ma'am. और ये है मॉर्निंग, ये भी मॉर्निंग है, ये भी मॉर्निंग है। स्पेलिंग डिफरेंट है। स्पेलिंग क्या है, यहाँ M O R N I N G है, यहाँ है एम ओ यू आर, यानी M O U R N I N G. इस मॉर्निंग का मीनिंग है शोक, यानी जब किसी की डेथ हो जाती है तो डेथ होने के बाद में विलाप करते हैं, रोते हैं, दुख व्यक्त करते हैं, शोक करते हैं, वो होता है मॉर्निंग। उसके बाद में है मेड। मेड मीन बनाना, कुछ कुकिंग करना या कुछ बनाना। ये है मेड फीमेल सर्वेंट्स, यानी जो दासी होती है, दासी, फीमेल सर्वेंट होनी चाहिए वो। मेड होता है फीमेल सर्वेंट, यानी नौकरानी कहते हैं हम जिसको, दासी कहते हैं।
फिफ्थ है कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट, ये भी कॉम्प्लीमेंट है, ये भी कॉम्प्लीमेंट है। अब इस कॉम्प्लीमेंट का मीनिंग स्पेलिंग में थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ ई की जगह इसमें आया है आई। इस कॉम्प्लीमेंट का मीनिंग होता है पूरक, जो कंप्लीट हो, और ये कॉम्प्लीमेंट का मीनिंग होता है प्रेज करना। प्रेज का मीनिंग होता है स्टूडेंट्स प्रशंसा करना। जब हम किसी व्यक्ति की तारीफ करते हैं, उसकी प्रेज करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं, तो उसको बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट करना, कॉम्प्लीमेंट करना। उसके बाद में है डाई, ये भी डाई है। ये डाई का मीनिंग होता है मरना, और इस डाई का मीनिंग होता है कलर, रंग। उसके बाद में आइडल, आइडल का मतलब जो लेजी, आलसी हो, जो सुस्त हो, इस आइडल का मीनिंग होता है मूर्ति, यानी इमेज रिप्रेजेंट ऑफ गॉड। कोई एक ऐसी मूर्ति यानी देवी देवताओं की जो मूर्ति होती है, आइडल होती है वो, इसको बोलते हैं मूर्ति। ये आइडल होता है लेजी। उसके बाद में है coarse, C O A R S E, coarse, घटिया, यानी जो अच्छे टाइप का ना हो, जिसकी वैरायटी अच्छा ना, अच्छी ना हो, गुड ना हो, उसको बोलते हैं कोर्स, घटिया। और ये भी कोर्स है, ये जो हम सिलेबस करते हैं, यानी जो सिलेबस होता है हमारा, कुछ कोर्स होता है, यानी किस चीज़ का वो कोर्स कर रहा है, कोर्स का मीनिंग होता है कार्यप्रणाली, किस चीज़ का वो कोर्स कर रहा है, आईटीआई कर रहा है या कुछ और कर रहा है, तो वो कोर्स करते हैं, ये वो कोर्स होता है, ये कोर्स होता है घटिया। उसके बाद है नाइट। इसमें स्टूडेंट जिस तरह से नो हमने पढ़ा है, नो में के साइलेंट है, इसी तरह से इस नाइट में भी के साइलेंट रहेगा, इसको बोलना है नाइट। इसके बाद ये भी क्या है, नाइट। ये नाइट का मीनिंग होता है स्टूडेंट सूरवीर। क्या होता है सूरवीर, जो योद्धा होता है युद्ध क्षेत्र में जो लड़ता है युद्ध भूमि में, तो उसको बोलते हैं नाइट, सूरवीर योद्धा। और ये होता है नाइट, रात, ये आपको पता ही है। बाय खरीदना, जब हम कुछ किसी वस्तु को बाय करते हैं, खरीदते हैं, ये होता है बाय के द्वारा, यानी वर्क किसके द्वारा किया गया, तो बाय का मीनिंग होता है के द्वारा। तो स्टूडेंट्स इन Homophone को अपने वर्ड्स को लर्न करना है। Thank you.